आज के इस वीडियो में हम बहुत से स्टूडेंट्स का एक कंफ्यूजन पूरी तरीके से दूर करने वाले हैं और ये कंफ्यूजन कुछ इस प्रकार से है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं 0.123 मल्टीप्लाइड बाई 10 to the power 23 लिखा हुआ है। और अगर हमको यहाँ पर जो ये 0.123 है इसका पॉइंट हटाना है तो हम कैसे हटा सकते हैं। तो बहुत से बच्चों का पूछना ये है कि सर कई बार क्या होता है कि जो ये 10 टू दी पावर 23 लिखा हुआ है इसी में से कुछ 10 का पावर निकाल कर हम लोग ये पॉइंट हटा देते हैं। और कई बार क्या होता है कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में कुछ मल्टीप्लाई करके हम लोग पॉइंट को हटाते हैं। तो आखिर कब कौन सा तरीका अप्लाई करना चाहिए ये हमें समझ में नहीं आता है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग इसी कंफ्यूजन को दूर करने वाले हैं। तो इस वीडियो में शुरू से लेकर आखिरी तक बने रहिए और वीडियो से आपको कुछ भी सीखने को मिलता है तो वीडियो को आप लाइक और शेयर जरूर कर दिया करिए। अब देखिए हमको ये 0.123 का पॉइंट हटाना है तो देखेंगे पॉइंट के बाद इसमें कितना प्लेस है। तो पॉइंट के बाद आप देख सकते हैं इसमें तीन प्लेस है, वन टू थ्री, यहाँ पर तीन प्लेस है। तो इसका पॉइंट हम लोग कैसे हटा सकते हैं, तो बड़े ही डिटेल में हम आपको इसको बताने वाले हैं। समझ में आ जाने के बाद आप इसको डायरेक्ट भी कर सकते हैं। तो देखिए अगर हम पॉइंट हटाते हैं तो कैसे हटाएंगे, 0.123 लिखा हुआ है। हम क्या कर रहे हैं, ये जो 10 टू दी पावर 23 लिखा हुआ है इसमें से हम 10 टू दी पावर 3 अलग कर लेते हैं। 10 टू दी पावर 3 अलग करेंगे तो हमारे पास बचेगा 10 टू दी पावर 20, क्योंकि अब 10 टू दी पावर 20 और 10 टू दी पावर 3 मिलके 10 टू दी पावर 23 आ जाता है। अब इससे फायदा क्या होगा, अब इससे फायदा ये होगा कि क्योंकि पॉइंट के बाद यहाँ पर तीन प्लेस था, पॉइंट के बाद तीन प्लेस था, तो 10 क्यूब का मल्टीप्लाई करने से ये पॉइंट गायब हो जाएगा। तो ये बन जाएगा 123 और क्या बचेगा हमारे पास 10 टू दी पावर 20। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पर पॉइंट हटा सकते हैं। और देखिए यहाँ पर एक और तरीके से पॉइंट हटा सकते हैं, जैसे 0.123 है और 10 टू दी पावर 23 लिखा हुआ है, तो हम क्या करेंगे, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में 10 टू दी पावर 3 का मल्टीप्लाई कर लेंगे, 10 टू दी पावर 3 का मल्टीप्लाई कर लेंगे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में। अब हम लोग 0.123 और 10 टू दी पावर 3 का मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो हमको मिल जाता है 123। और साथ में आप 10 टू दी पावर 3 और 10 टू दी पावर 23 को अगर आप कैंसिल करेंगे तो आ जाएगा 10 टू दी पावर 20, तो ये बच जाएगा 10 टू दी पावर 20। तो हम दोनों में से किसी भी तरीके से कर लें, कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला है, आंसर दोनों में सेम आने वाला है। अब देखिए अब अगर ऐसे हो zero point one two three ten to the power ten to the power minus twenty three, अब यहाँ पर माइनस ट्वेंटी थ्री हो गया। अब भाई कैसे हटाएंगे? अब बहुत से बच्चे यहाँ पर गलती ये कर देते हैं कि यहाँ पर लिखा है ten to the power minus twenty three और वो क्या करेंगे, अब पिछले वाले तरीके के जैसे इसमें से ऐसे ten to the power minus three निकाल लेंगे और ten to the power minus twenty छोड़ देंगे और इसको बोल देंगे भैया ये तो हो गया one twenty three multiplied by ten to the power minus twenty. लेकिन ये यहीं पर गलत हो जाता है, क्योंकि ten to the power minus three का मल्टीप्लाई करने से पॉइंट आगे नहीं जाएगा, पॉइंट चला जाएगा इस साइड जीरो की साइड। तो एक्चुअल में जीरो के इधर तीन प्लेस तक पॉइंट जब जाएगा तो यहाँ पर जीरो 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 और उसके बाद पॉइंट लगेगा, यानी point zero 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 one two three हो जाएगा। तो इस तरीके से तो पॉइंट यहाँ पर हटेगा नहीं। तो करना क्या पड़ेगा, तो इसके लिए हम चाहें तो zero point one two three लिखा हुआ है, इसमें हम टेन क्यूब अलग से लेकर आ रहे हैं, टेन क्यूब अलग से लेकर आ रहे हैं ताकि ये पॉइंट यहाँ से गायब हो जाए। अब टेन क्यूब जब अलग से लेकर आएंगे तो टेन माइनस थ्री भी अलग से लेकर आना पड़ेगा इसको न्यूट्रल करने के लिए, क्योंकि टेन क्यूब ओरिजिनली क्वेश्चन में नहीं दिया था तो टेन क्यूब हमने अलग से लिखा है, इसलिए टेन का पावर माइनस थ्री भी अलग से लिखना पड़ेगा ताकि ये न्यूट्रल हो जाए। क्योंकि आपको पता है अगर टेन क्यूब है और टेन का पावर माइनस थ्री है तो अल्टीमेटली ये टेन का पावर थ्री माइनस थ्री यानी कि जीरो बन जाता है, यानी कि वन आ जाता है, और वन का किसी भी नंबर में मल्टीप्लाई करने से फर्क नहीं पड़ता है। तो अगर हम टेन क्यूब अलग से लिखते हैं तो उसको न्यूट्रल करने के लिए टेन पावर माइनस थ्री भी लिखना पड़ेगा। अब टेन पावर माइनस थ्री जैसे ही लिखेंगे तो साथ में टेन का पावर माइनस ट्वेंटी थ्री भी था, तो भैया ये zero point one two three और टेन क्यूब मिला के ये बन गया वन ट्वेंटी थ्री, और ये टेन का पावर माइनस थ्री और टेन का पावर माइनस ट्वेंटी थ्री ये दोनों जुड़ के हो जाएगा टेन का पावर माइनस ट्वेंटी सिक्स। तो यहाँ पर पॉइंट कुछ इस प्रकार से हटेगा। और इसी काम को करने का एक और तरीका है, जैसे zero point one two three है और टेन का पावर माइनस ट्वेंटी थ्री है, तो ये पॉइंट हटाने के लिए क्या कर सकते हैं, हम ऊपर नीचे टेन क्यूब का मल्टीप्लाई कर देंगे। अब टेन क्यूब का मल्टीप्लाई जब करेंगे, टेन क्यूब ऊपर और टेन क्यूब नीचे, टेन क्यूब का मल्टीप्लाई कर देंगे तो होगा क्या कि zero point one two three और टेन क्यूब मिला के ये पॉइंट गायब हो जाएगा, तो बचेगा वन ट्वेंटी थ्री और साथ में देखिए ये ऊपर अभी बचा हुआ है टेन का पावर माइनस ट्वेंटी थ्री, इसको भी लिख लेते हैं टेन का पावर माइनस ट्वेंटी थ्री। और नीचे से ये टेन का पावर जो थ्री है, जब ये ऊपर जाएगा तो इसका भी साइन चेंज हो जाएगा, ये बन जाएगा टेन का पावर माइनस थ्री। अब टेन का पावर माइनस ट्वेंटी थ्री और टेन का पावर माइनस थ्री, ये दोनों मिलाकर हो जाएगा टेन का पावर माइनस ट्वेंटी सिक्स। तो इस तरीके से हम लोग पॉइंट हटा सकते हैं। तो फाइनली कंक्लूजन ये निकलता है कि हम लोग ऐसे टेन के पावर में से निकाल कर भी कर सकते हैं और हम लोग न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में कुछ मल्टीप्लाई करके भी कर सकते हैं। लेकिन आपको ऐसा करते समय थोड़ा ध्यान देना चाहिए कि पावर प्लस में है या माइनस में है, उसके हिसाब से हम लोगों को अच्छे तरीके से कैलकुलेट करना चाहिए। अब देखिए होता क्या है कि प्लस वाले में तो ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होता है। जैसे मान लीजिए 2.43 है मल्टीप्लाइड बाई टेन का पावर यहाँ पर मान लीजिए सेवन है। अब प्लस वाले में पता होता है भैया कि जैसे ही जस्ट निकालेंगे वहां पे कम हो जाएगा, तो 2.43 और यहाँ पर अब देखिए पॉइंट के बाद यहाँ पर दो प्लेस है तो टेन स्क्वायर निकाल लेते हैं तो टेन का पावर फाइव बच जाएगा, क्योंकि फाइव और टू मिला के सेवन हो जाता है। अब 2.43 और 10 का स्क्वायर मिला के ये बन जाएगा 243 और ये 10 का पावर फाइव बच जाएगा। तो प्लस वाले में ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होता है, लेकिन माइनस वाले में थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए। जैसे 2.43 मल्टीप्लाइड बाई 10 का पावर माइनस सेवन हो गया, तो अब आप ऐसे डायरेक्ट इसमें से निकाल कर नहीं दे सकते। अब अगर आपको पॉइंट हटाना है तो 2.43 अलग से 10 स्क्वायर आएगा, तो अलग से 10 पावर माइनस टू भी आएगा और 10 पावर माइनस सेवन पहले से था। अब 2.43 और 10 स्क्वायर का मल्टीप्लाई कर देंगे तो 243 हो जाएगा और 10 पावर माइनस टू और 10 पावर माइनस सेवन से 10 पावर माइनस नाइन हो जाएगा। तो इस तरीके से हम लोग पॉइंट को हटा सकते हैं। आप किसी भी तरीके से करिए, अगर आप कैलकुलेशन सही तरीके से करेंगे तो आपको रिजल्ट भी सही देखने को मिलेगा, चाहे आप जिस भी तरीके से करें। तो अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो तो वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करिए, आपके जरिए उनकी भी मदद हो जाएगी।